अध्याय तीन हे पत्नियों, तुम भी अपने पती के आधिन रहो। इसलिए कि यदी इन में से कोई ऐसे हो, जो वचन को ना मानते हो। तो भी तुम्हारे भै सहित पवित्र चालचलन को देख कर, बिना बचन के अपनी अपनी पत्नी के चालचलन के द्वारा खिच जाए। और तुम्हारा सिंगार दिखावटी न हो, अर्थात, बाल गूथने और सोने के कहने या भाती-भाती के कपड़े पहनना। वरन तुम्हारा छिपा हुआ और गुप मनुशत्वा, नम्रता और मन की दीनता की अभिनाशी सजावट से सुसजित रहे। क्योंकि परमेश्वर की दृष्टी में इसका मुल्य बड़ा है और पूर्वकाल में पवित्र स्त्रिया भी जो परमेश्वर पर आशा रखती थी अपने आपको इसी रीती से समारती और अपने अपने पती के आधेन रहती थी जैसे सारा इबराहीम की आग्या में रहती औ को तुम भी यदि भलाई करो और किसी प्रकार के भै से भै भीत नहो तो उसकी बेटिया ठहरो वैसे ही हे पत्यों तुम भी बुद्धिमानी से पत्नियों के साथ जीवन निर्वह करो और इस्तरी को निर्बल पात्र जानकर उसका आधर करो ये समझ कर कि तुम दोनों जीव के वर्दान के वारिस हो, जिससे तुम्हारी प्रार्थनाएं रुक न जाएं। नितान, सब के सब एक मन और कृपा मई और भाईचारे की प्रीती रखने वाले, और करोणा मैं और नब्र बरौ। बुराई के बदले, बुराई मत करो, और ना गाली के बदले गाली दो, पर इसके विप्रीत आशीश है दो, क्योंकि तुम आशीश के बारिस होने के लिए बुलाए गए हो। क्योंकि जो कोई जीवन की इच्छा रखता है और अच्छे दिन देखना चाहता है, वो अपनी जीव को बुराई से और अपने होटों को छलकी बातें करने से रोके रहे। वो बुराई का साथ छोड़े और भलाई ही करें, वो मेल मिलाप को ढूंडे और उसके यत्न में रहें, क्योंकि प्रभु की आँखें धर्मियों पर लगी रहती हैं और उसके कान उनकी बिनती की ओर लगे रहते हैं, परन्तु प्रभु बुराई करने वालों के विमुख और यदि तुम भलाई करने में उत्तेजित रहो, तो तुम्हारी बुराई करने वाला फिर कौन है, और यदि तुम धर्म के कारण दुख भी उठाओ तो धन्य हो, पर उनके डराने से मत डरो और न घबराओ, पर मसीह को प्रभु जानकर अपने अपने मन में पवित्र और जो कोई तुम से तुम्हारी आशा के विशे में कुछ पूछे, तो उसे उत्तर देने के लिए सरवदा तयार रहो, पर नमरता और भै के साथ, और विवेग भी शुद्ध रखो, इसलिए कि जिन बातों के विशे में तुम्हारी बदनामी होती है, उनके विशे में वो जो तुम्हारे मसीही अच्छे चालचलन का अपमान करते हैं, लज्जित हो, क्योंकि यदि परमेश्वर की यही इच्छा हो, कि तुम भलाई करने के कारण दुख उठाओ, तो ये बुराई करने के कारण दुख उठाने से उत्तम है, इसलिए कि मसीही ने भी अर्थात, अ परमेश्वर के पास पहुँचाएं, वो शरीर के भाव से तो घात किया गया, पर आत्मा के भाव से जिलाया गया, उसी में उसने जाकर कैदी आत्माओं को भी प्रचार किया, जिन्होंने उस बीते समय में आग गया ना माना, जब परमेश्वर नुह के दिनों में धीरज ठेरा रहा, और वो जहाज बन रहा था, जिसमें बैठ कर थोड़े लोग, अर्थात, आठ, प्राणी, पानी के द्वारा बच गए, और उसी पानी का द्रिश्टांत भी, अर्थात, बप्तिस्मा, येशु मसी के जी उठने के द्वारा, अब तुम्हें बचाता है, उस से मैल को दूर करने का अर्थ नहीं है, परन्तु शुद्विवेक से परमेश्वर के वश में हो जाने का अर्थ है, वो स्वर्ग पर जाकर परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया, और स्वर्ग दूद और अधिकारी और सामर्थी उसके आधीन किये गए हैं, क्वाषब के अरौ करने करने का गए किर दो करने का है, यहाथ हैं, परन्तु भार्ड बैए हैं, और से करने के तरा मा हैं, यहाथ हैं, यहाथ मिल की दूर्ड और से श्युद और से वान zajा facts, तो परमेश्वर कर दो दो, जू.